हेलो दोस्तों, ये देखिए इतनी अच्छी ज़बरदस्त एकदम bread malai barfi बनके तैयार हुई है। अब वो भी बिना गैस जलाए 5 मिनट में बनके तैयार हो जाती है। कि आपने तो ब्रेड की बहुत सारी रेसिपी खाई होगी, लेकिन आपने ये bread malai barfi नहीं खाई होगी। देखने में जितनी अच्छी लग रही है उतनी ज़्यादा खाने में भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है कि पूछिए मत। हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू sana vlog। चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो बिना गैस जलाए bread malai barfi बनाने के लिए मैंने 6 पीस ब्रेड ले लिया है। आपको फ्रेश ब्रेड लेना है ताकि हमारी मिठाई बनेगी ना तो बहुत अच्छी रहेगी। और इसका साइड भाग निकाल देना है। तो आप देख सकते हैं इसका निकाल देंगे तो हमारी बर्फ़ी बनके अच्छी तैयार होगी। अब कोई पकड़ भी नहीं पाएगा कि हमने इसको ब्रेड से बनाया है। तो इसका साइड भाग देखिए मैंने सारा निकाल दिया है। निकालने के बाद अब हम इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में पीस में बांट लेंगे। करने के बाद हम इसे इस तरह सारा तोड़ लेंगे। अब एक मिक्सर जार लेंगे, बड़ा वाला लेना है। लेने के बाद सारा इसमें ऐड कर देना है। तो आप देख सकते हैं ऐड करने के बाद इसका हमें फ़ाइन एकदम अच्छा सा पाउडर की तरह बना लेना है, बारीक एकदम। तो ये देखिए हमारा पीस गया है बारीक एकदम अच्छे से, मैं आपको दिखा रही हूँ। तो ये फ्रेंड, और इसमें अब हम डालेंगे 1 कप मिल्क पाउडर। आप कोई भी मिल्क पाउडर ले सकते हैं। मेज़रमेंट एकदम उसी के बराबर रखा है मैंने। और 1 कप मैंने रखा है कोकोनट पाउडर। इसको मिला के एक बार और घुमा लेना है ताकि हमें अच्छे से हाथों से ना मिलाना पड़े, सारा हमारा मिल जाए। अब हम इसको साइड में कर देंगे। अब एक हम छोटा जार लेंगे, इसमें 1 कप चीनी हम ऐड करेंगे। 1 कप चीनी ऐड करने के बाद इसमें मैं चार पाँच, इसमें 10 से 12 काजू ऐड करेंगे। अगर आपके पास है तो ठीक है, नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। 3 से 4 छोटी इलायची का इसका गूदा निकाल के इसमें डालना है। इसको भी अच्छे से ग्राइंड से अच्छे से घुमा लेना है। तो ये देखिए अच्छे से मैंने को घुमा लिया है। अब एक बाउल लेना है, उसमें सारा मिक्सर डाल देना है। तो ये देखिए अब हम इसमें फ्रेश मलाई मैंने डाली है। कम से कम इसमें 2 बड़े चम्मच मैंने मलाई ली है। आप कोई भी मलाई ले सकते हैं। अब मैंने इसमें करल फ्रूट रखा था दूध में, थोड़ा सा गर्म दूध में ऐड करके मिला के आप इसको भी मिला दीजिए। अगर आपके पास केसर हो तो आप केसर भी मिला सकते हैं, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। तो ये घर की रखी हुई चीज़ों से फ्रेंड बनता है, इतनी ज़्यादा अच्छी बनती है कि आपको बाज़ार जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसको अच्छे से देखिए मैंने मिला लिया है ताकि हमारी चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए। और जो हमने ब्रेड और, और कोकोनट मिल्क पाउडर मिक्सर तैयार किया था उसको भी इसमें ऐड कर देना है ताकि अच्छे से हम अच्छे से मिला सकें। तो जो हमारा बचा हुआ था उसको भी मैंने इसमें डाल दिया है। अब हम हाथ से भी इसको मिला सकते हैं। तो ये देखिए अगर आपको सूखा लगे तो आप 1-2 चम्मच इसमें मिल्क दूध गर्म डाल सकते हैं, वरना आपका इसमें भी अच्छे से हो जाएगा। फ्रेंड इतनी अच्छी बन के बिना गैस जलाए झटपट बर्फ़ी बन के तैयार होती है bread malai barfi कि आप बाज़ार की बर्फ़ी खाना भूल जाएंगे अगर एक बार इसको बनाएंगे तो। ये देखिए इसके ऐसे ही कंटेंसी रखने हैं, ऐसे ही रहना चाहिए, चिपचिपा टाइप का, ज़्यादा ठीक ना रहे।
तो इसको देखिए, एक कंटेनर लेना है, एयर कंटेनर होना चाहिए। अच्छे से इसमें ऑयल लगा लीजिए। इसको हाथी से इसको फैला लीजिए, आपको चाहते हैं तो नाइफ से भी फैला सकते हैं। अच्छे से इसको बराबर सेट कर देना है। ये देखिए, मैंने अच्छे से इसको सेट कर दिया है ताकि बराबर एकदम हो जाए अच्छे से। इसको फ्रेंड कम से कम 10 से 15-20 मिनट तक आपको फ्रीज़र में रखना है, फ्रिज में ज़्यादा देर तक नहीं रखना है। अगर आपके पास कोई भी ड्राई फ्रूट हो तो आप इसमें डाल सकते हैं। तो मैंने काजू और आलमंड रखा है, डाला है, तो आप देख सकते हैं। आप चाहते हैं तो चांदी का वरक भी लगा सकते हैं। ये देखिए, 15 से 20 मिनट के बाद मैंने इसको फ्रीज़र से निकाल दिया है। ये अच्छे से हमारा सेट हो गया है। तो मैं आपको इसको पलट के दिखा रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, कितनी अच्छी हमारी बर्फ़ी बनी है, इतनी लाजवाब। देखिए, सुनी देखेंगे तो आप देखने से ज़्यादा आपको खाने में भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, इतना ज़्यादा स्वादिष्ट बन के तैयार होता है। मैं आपको इसको कट करके दिखा रही हूँ, एकदम मुलायम है। आपको करते हुए समझ में आ रहा है कि ये ज़्यादा एकदम हार्ड नहीं है। तो मैंने सारे पीस कट कट कर दिया है बारीक सारा। तो ये देखिए फ्रेंड, मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ कितनी अच्छी हमारी bread malai barfi बन के तैयार हुआ है। एक खाने में इतना दानेदार, इतना मस्त होता है, कोई पकड़ ही नहीं पाएगा कि आपने इसको ब्रेड और मलाई से बनाया है। आप इसको वो भी बिना गैस जलाए झटपट 5 से 10 मिनट लगता है फ्रेंड, इससे ज़्यादा नहीं लगता है। तो आपको हमारी bread malai barfi की रेसिपी कैसी लगी? इंशाल्लाह अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा।